Hello hello friends, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, सुबह सुबह का टाइम है और आज तारीख है 3, दिन है संडे का, और अभी बज रहे हैं सुबह के 5:45 के करीब। मैं उठ गई थी सो के कोई 4:45 बजे के करीब। और ये व्लॉग मेरा है मेरे बेटे के बर्थडे से ना नेक्स्ट डे का व्लॉग है ये। मेरे बेटे का जन्मदिन था 2 तारीख का, यानी कि 2 मार्च का, और आज है 3 मार्च। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, बच्चे भी सो कर उठ गए हैं, मैं भी उठ गई हूँ। मैंने और हस्बैंड ने चाय वगैरह पी ली है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या सुबह सुबह मतलब कपड़े उपड़े निकल रहे हैं, क्या प्लान है। तो फ्रेंड्स, मुझे कुछ भी नहीं पता था मतलब क्या प्लान है क्या नहीं। हम रात को अच्छे से हमने बर्थडे सेलिब्रेट किया, अच्छे से सोए, मतलब ऐसा कुछ भी प्लान नहीं था। लेकिन अचानक ही हमें कहीं जाना पड़ रहा है। हमें पता तो था पहले से ही कि हाँ वहाँ प्रोग्राम है, लेकिन हमें नहीं जाना था, तो इसलिए हमारी कुछ भी तैयारी नहीं थी, कुछ भी तैयारी नहीं थी। नहीं तो देखो कहीं जाना होता है तो पहले से ही मतलब अपनी तैयारी करी जाती है, कपड़े वगैरह रखे जाते हैं। लेकिन हमें बिल्कुल भी नहीं जाना था, तो हमारी बिल्कुल भी तैयारी नहीं थी। और अचानक से ही हस्बैंड ने उठाया तो मैंने सोचा चलिए चलते हैं, आज संडे भी है और बच्चों की बस एक दिन की छुट्टी होगी, मंडे को हमें वापस से आ जाना है। तो फ्रेंड्स, मैं बता देती हूँ, मैं जा रही हूँ अपने गांव की तरफ, गांव ही जा रही हूँ। मतलब हमारे यहाँ पर एक शादी है ननद की लड़की की, लेकिन शादी तो मैं नहीं है, ननद की लड़की की भात भी मतलब हमें लेके जाना है। लेकिन ऐसे ही थोड़ी सी मतलब अनबन सी हो रही थी तो हमें जाना नहीं था, मतलब हमारा प्रोग्राम जो कैंसिल ही था। होता है देखो घर परिवार में रिश्तेदारों में थोड़ा बहुत कभी ना कभी मनमुटाव चलता ही रहता है, तो उस वजह से जो कुछ भी प्लान नहीं था हमारा जाने का, लेकिन अचानक ही प्लान बनाया, हस्बैंड ने बोले चलो चलते हैं। तो फिर सुबह सुबह ही हम उठ गए हैं, बच्चों को उठा दिया और तैयारी कुछ भी नहीं है, तो इसलिए सोच रही हूँ क्या ले जाऊँ क्या करूँ, क्योंकि पैकिंग भी करनी है। और फ्रेंड्स, मौसम इतना ज़्यादा ख़राब हो रहा है ना, रात को ओले भी पड़े थे, आप लोगों ने मेरे पिछले ब्लॉग में देखा भी होगा। और आज भी इतना गंदा मौसम है ना, बारिश, ओले और मतलब हवा इतनी ज़्यादा चल रही है। तो मोटे कपड़े भी देखने हैं और पहनने के भी देखने हैं, क्योंकि शादी है तो शादी के हिसाब से भी देखने हैं कि क्या पहन के जाना है, क्या लेके जाना है। सबके कपड़े मतलब अभी निकलेंगे और अभी के अभी बैग पैक होगा, तो इसलिए जो है थोड़ा सा मूड भी ख़राब था, क्योंकि कहीं देखो ब्याह शादी में जाओ ना तो फिर एकदम से पैकिंग भी नहीं होती है, बस समझ नहीं आता क्या रखें क्या नहीं रखें। तो साड़ी वगैरह मैंने अपनी निकाल ली, हस्बैंड ने बोला अपना जो है लाचा जो है वो लेके चलना। पहले तो मैं मना ही कर रही थी, क्योंकि इतनी जल्दी में कुछ भी तैयारी नहीं होती है। तो फिर मैंने ये वाला निकाला, बस मैंने ये एक ही बार पहना था, तो ये ना थोड़ा सा टाइट था उस टाइम पे, तो थोड़ा सा ना बटन लगाने की तरफ से ये खिंच गया था। तो मैं इसी ब्लाउज को देख रही थी, लेकिन मुझे ये दिख ही नहीं रहा था कि ये कहाँ से मतलब थोड़ा सा खिंच रहा है, लेकिन ये हुक वाली पट्टी से खिंचा हुआ था। तो मैंने इसको डाल के देखा है थोड़ा सा, तो इसकी बाजू हल्की सी मुझे टाइट लग रही है। तो मैं सुबह सुबह ही बैठ गई हूँ मशीन पर, थोड़ा सा खोलूँगी बस इसको, और जो मतलब हुक वाली पट्टी पे से निकला हुआ है ना उसको भी सिलूँगी। तो थोड़ा सा साइडों में से भी एक्स्ट्रा खोलना पड़ेगा, क्योंकि हुक वाली पट्टी पे से करूँगी ना तो ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। तो बस अभी सुबह सुबह इतना मूड ख़राब है कि क्या पैकिंग करो क्या लेके जाओ, और जल्दबाजी में ना फ्रेंड्स आधा चीज़ रह जाती है, आधी नहीं रखी जाती, आधी रखी जाती है, और फिर टाइम पे कुछ भी नहीं मिल पाता, ऐसा भी होता है। तो बस अभी जो जैसा है उसी हिसाब से कर रही हूँ, पूरे ठंडे दिमाग से, क्योंकि थोड़ा सा लेट हो जाऊँ, लेकिन भाई बच्चों का और अपना हस्बैंड का सबका ही मतलब पैकिंग करना है। तो अभी हस्बैंड तो चले गए हैं गाड़ी लेने के लिए, और अभी कोई 6 बजे का ही टाइम है, और मैं यहाँ पर कर ले रही हूँ अपने इस ब्लाउज की थोड़ी सी फिटिंग। उधर बच्चे भी तैयार हो रहे हैं, पानी वगैरह मैंने लगा लिया है, इतने नहाएंगे वहांगे सब, इतने मैं कर लूँगी। और फ्रेंड्स आज ना पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं इस तरह से मतलब अचानक से जा रही हूँ।
ये दोनों रेडी। अक्सर कैसा हो जा तू जरा सी देर में ही है, अभी से टूलर लगा तू तो। देखो कमरों का हाल, बाप रे, ये देखो सारी साफ सफाई करी हुई मट्टी में रला दी।
और आज भैया काम कुछ हुआ नहीं है, आज पहली बार ऐसा जो हम कुआं वाल जा रहे हैं।
तो गाइस देखिए,
मेरा सोना हो गया रेडी।
आज था संडे और आज का हमें कुछ नहीं पता था, हम अपना आराम से सो रहे थे।
हाँ।
मम्मी पापा ने अचानक से उठा दिया 5:45 बजे, बोलने लगे कि जल्दी उठो गाँव चलते हैं। और रात को कैसी बारिश पड़ी, मैं चिल्ला के बोल रहा।
हाँ। तो फ्रेंड्स रात को ना मैंने, आप लोगों ने मेरे पिछले ब्लॉग में देखा था मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द था जब मेरे बेटे का जन्मदिन था, तो मैंने रात को बर्तन वगैरह भी नहीं किए थे क्योंकि मुझे खाना बनाना ही मुश्किल हो गया था। उसके बाद मैं सो गई थी, तो बर्तन भी सुबह ही उठ के किए हैं। और मैं साड़ी बस मैंने ये वाली निकाल ली है क्योंकि ये एकदम परफेक्ट है, इसकी चूड़ी वगैरह भी सब ऊपर रखी हुई थी, तो बस मैं इसी को पहन लूँगी। और आज मैं पता नहीं कितने कितने दिन के बाद मतलब साड़ी डाल के जा रही हूँ। मैं कभी साड़ी डाल के नहीं जाती, सूट ही पहन के जाती हूँ क्योंकि लंबा सफ़र है और मुझे गैस बहुत ज़्यादा बनती है और मतलब जी सा मिचलाता रहा, तो मैं बिल्कुल भी साड़ी नहीं पहनती हूँ। लेकिन आज मुझे पहन के ही जानी पड़ रही है क्योंकि वहाँ कोई बदलने का मतलब चेंज करने का टाइम नहीं मिलेगा। इसलिए मैं आज जो है देखती हूँ कि मेरा सफ़र आज का कैसा रहता है साड़ी में, क्योंकि मैं कभी भी नहीं डाल के जाती हूँ। तो अभी बस बच्चे रेडी हो गए हैं, हस्बैंड भी नहाने वाले हैं और इधर मैं भी रेडी हो रही हूँ। और आज ना मैंने अपना ये वाला मंगलसूत्र भी पहन लिया है जो मैंने मंगवाया था, तो ये मुझे बड़ा ही प्यारा लग रहा है। मतलब मैंने सोचा चलिए आज मैं इसको डाल के रखती हूँ, तो अभी बस यही डाल के जा रही हूँ और देखूँगी मतलब कपड़े उपड़े चेंज करेंगे वहाँ पे तो क्या पहना जाएगा क्या नहीं पहना जाएगा। वैसे मैंने अपना नेकलेस रख लिया है वो वाला जो मैंने ऑनलाइन मंगवाया था, तो वो मेरा ना मल्टी कलर का है, सभी पे चल जाता है। तो देखिए फाइनली मेरी साड़ी जो है बन गई है, चूड़ी वगैरह मैंने डाल ली है और अभी बैग वैग सारे पैक कर दिए हैं, बर्तन भी धुल दिए हैं। लेकिन फ्रेंड झाड़ू ना मतलब ऐसी मोटी मोटी सी लगाई है मैंने, कुछ तो मैंने रात को ही इकट्ठा कर दिया था, जो मतलब चमकी वगैरह गिरी थी ना वो, तो वो मैंने रात को ही इकट्ठी कर दी थी। लेकिन आज मुझे पहली बार ऐसा हो रहा कि मेरे 2-4 बर्तन भी पड़े हुए हैं अभी किचन में और ठीक से झाड़ू भी नहीं लगी है। और एक दिन पहले ही मैंने सफाई की थी, पूरा मतलब घर गंदा गंदा हो गया। ऐसे गंदगी नहीं है लेकिन कपड़े इधर उधर पड़े हैं। और रात को बारिश आई थी ना, खिड़की में से पानी पानी आ गया, तो गद्दा भी बहुत गीला सा हो रहा है, मतलब तखत वाला गद्दा गीला हो रहा है। तो इसको भी सुखाने का मतलब नहीं है, देखते हैं इसमें क्या होना, कहीं ऐसा लग रहा है बदबू ना आ जाए। तो फाइनली मैं हो गई हूँ रेडी और मेरे घर का हाल बहुत ज़्यादा ख़राब है। और जब मैं आऊँगी ना, अगर देखिए घर जब जाते हैं ना तो साफ़ होना चाहिए, जब आते हैं तो बड़ा ही सुकून मिलता है तैयार होने, मतलब आके बस लेट जाओ बैठ जाओ, सफाई करनी ना पड़े तो बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। तो देखिए सब लोग हो गए हैं रेडी और हस्बैंड कर रहे हैं यहाँ पे पूजा। मैं निपटा रही हूँ अपने छोटे मोटे काम जो ज़रूरी हैं, जैसे फ्रिज वगैरह में कुछ रखना है, निकालना है, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी ही हैं कि बची हुई हैं तो वो भी मुझे फ्रिज वगैरह में रखनी है। तो अभी मैं अपना शॉल देख रही हूँ क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा, जर्सी तो मैंने रख ली, मैंने सोचा शॉल भी ले चलती हूँ, सुबह शाम वहाँ ओढ़ने के काम आएगा। और बच्चों के मैंने पूरे कपड़े रख लिए हैं, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा रखे हैं एक एक जोड़ी, क्योंकि कुछ नहीं पता कब क्या हो जाए, भीग जाए क्या हो जाए, तो मैं इसलिए एक्स्ट्रा ही मतलब कपड़े लेके जा रही हूँ। तो मैं यहाँ पर शॉल निकाल लेनी हो गई है रेडी, चलिए चलते हैं।
तभी हम हो गए रेडी सारे, और पहली बार हम ऐसे जा रहे हैं मतलब एकदम अचानक, और घर में झाड़ू भी नहीं लगी है। क्या गिरा दिया इतना जल्दी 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 जल्दी।
ये देखिए गाइस 7:59।
घर में झाड़ू भी नहीं लगी, पहली बार ऐसा है जिंदगी में जो मैं मतलब इस तरह से जा रही हूँ झाड़ू वाड़ू बिना लगाए। अरे टोटल काम करके जाती हूँ मैं। और 2-4 बर्तन भी है अभी किचन में। तो एक बैग ये पैकिंग हो गया, ये वाला थैला पैकिंग हो गया, इसमें मेरा लाचा लहंगा जो भी बोलते हैं वो रख लिया। तो मौसम दिखाती हूँ मौसम, हाँ इसकी हो रही है तबीयत खराब ना, काला काला मौसम है, नजारा देखो इतना गंदा हो रहा है ना यहाँ पूरे में, ये देखो।
पूरे के पूरे 8 बज गए।
लेकिन हम ऐसे ही भाग रहे हैं। और देखो कितना गंदा, रात को भी ओले पड़े थे ओले, और यहाँ से पूरा पानी पानी, देख लो जी खिड़की चेक कर लो एक बार, पूरा पानी आया था और यो गद्दा पूरा भीग गया। इसे खोल दे थोड़ा सा, तखत को हटिए।
और उधर की खिड़की में भी पूरा पानी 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 पानी। चलो जैकेट ये वाली,
हाँ हाँ रखूंगा, सीट पे रखूंगा।
चलो। और अभी हम जो है चल रहे हैं फटाफट।
एटीएम रख लिया?
हैं?
एटीएम लो ये लो।
रख लिया। मैं खा रही हूँ सेब, क्योंकि मुझसे खाने में सब नहीं आता, उल्टी आती है बहुत, इसलिए मैं सेब खा रही हूँ। और इसमें मैंने रख भी लिए हैं सेब, अमरूद, चाकू, इस पन्नी में रख लिए धुल के आराम से।
और इसमें कपड़े हैं।
जर्सी डाल ली फ्रेंड, बहुत बहुत ज्यादा ठंड लग रही है। गाड़ी में अगर अजीब सा मन होगा ना तो निकाल कर रख दूंगी। चलो।
तो देखिए फ्रेंड्स बैठ गए हैं गाड़ी में और चलिए चलते हैं लेके माता रानी का नाम। सब कुछ पैक कर लिया है और ये ढूंढ रहा है रुमाल, इसको रुमाल नहीं मिल रहा। मैंने दोनों के निकाल कर रख दिए थे लेकिन इसको मिल ही नहीं रहा अभी। मैंने कहा चल देख लूँगी वहाँ पर मिलेगा, नहीं तो फिर मेरा ले लेना। यूज तो ये करते नहीं है, बस पॉकेट में रखना है इनको। तो देखिए अभी चले चलते हैं और चलते हैं, शादी दिखाऊंगी आप लोगों को कैसे कैसे गाँव में शादी होती है, कैसे जयमाला की रस्म होती है, कैसे भात वगैरह मतलब भरा जाता है, वो सब आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी इससे नेक्स्ट ब्लॉग में। तो प्लीज़ आप लोग ना कंटिन्यू ब्लॉग में बने रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और हाँ, नेक्स्ट ब्लॉग देखने के लिए ना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब नेक्स्ट ब्लॉग बहुत ज़्यादा अच्छा आने वाला है, आप लोग ज़रूर से देखना। तो फ्रेंड्स चल पड़े हैं अभी और जल्दीबाजी में तो जैसे मौसम आप देख सकते हैं कितना गंदा हो रहा है और बारिश सी भी आती रही थी रास्ते में, कहीं कहीं को, कहीं को धूप थी, कहीं को बारिश थी। तो बस इसी तरह से हम चलते गए और हमें पहुंचने में भी काफ़ी टाइम लग गया। चलते चलते ना फ्रेंड्स रास्ते में गाड़ी भी थोड़ी सी गड़बड़ सी करने लगी। कभी कभी ना अब एक दो बार से हमारी गाड़ी भी ना हमको बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा ज़्यादा धोखा तो नहीं देती, लेकिन थोड़ा सा झटका ज़रूर देती है। तो अभी जो है ये गाड़ी दिखा रहे हैं मिस्त्री पे, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम तो थी नहीं, लेकिन फिर भी ना कहते हैं कि जब थोड़ी सी प्रॉब्लम आए भाई, ऐसी सवारी है, मशीनरी है, तो जो ठीक से करके ही चलना चाहिए। तो बस इसमें भी कुछ टाइम गया। और जब घर जाते हैं ना तो हस्बैंड को बस ऐसा लगता है कि मैं बस उड़ के घर पे पहुंच जाऊं, थोड़ी सी भी भीड़ भाड़ इन्हें बर्दाश्त नहीं होती। और कई जगह ऐसा जाम मिला, ऐसा जाम मिला ना कि सच में दिमाग ख़राब हो गया। तो फाइनली फ्रेंड्स हम पहुंचने वाले हैं अभी गांव, और इससे नेक्स्ट ब्लॉग ना आपको बहुत स्पेशल देखने को मिलेगा। अभी हम पहुंच गए हैं गढ़ में और ये देखिए गढ़ की क्या रौनक है। लेकिन मौसम ना सब जगह ही इतना ख़राब है, हर जगह ओले पड़े हैं, हर जगह बारिश पड़ी है। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं और आप भी देखना कि किस तरह शादी होगी, कैसे कैसे क्या क्या रस्में होंगी। तो नेक्स्ट ब्लॉग ज़रूर से देखना, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मैं आप सबसे मिलूंगी अब नेक्स्ट ब्लॉग में ही पूरी धूमधाम के साथ। तो प्लीज़ आप चैनल पे कंटिन्यू बने रहना। और ये वाला वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना और कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपको ये वाला वीडियो मेरा कैसा लगा। तो फ्रेंड्स जल्दी ही मिलूंगी आपसे New vlog में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, अपना ध्यान रखना।